सफ़ेद बाल काले होंगे वो भी शैम्पू करने से? जी हाँ, सही सुना आपने, बिल्कुल होंगे। और इस वीडियो को फुल देखिएगा तब आप समझ पाइएगा कि मैं जो बोल रही हूँ बिल्कुल सही है। ये देख लिए टेक्सचर, ये मेरा जो फाइनल प्रोडक्ट रेडी हो रहा है, जो हमारा डीआईवाई है, बेसिकली ये शैम्पू से बना हुआ है। तो जो चीज़ें इसमें मैंने डाली है वो बहुत ही खास है आपके सफ़ेद बालों को काला करने में। तो फुल देखिएगा वीडियो, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल बटन प्रेस करके ऑल कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी नोटिफिकेशन टाइम पे मिले। सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक कांच का कंटेनर लिया है, जैसे आप देख सकते हैं, और उसमें मैं अपना रेगुलर शैम्पू यूज़ कर रही हूँ। ये मेरा खादी का शैम्पू है, ये आ, मैं रेगुलर वे में यूज़ करती हूँ, आप कोई भी शैम्पू यूज़ कर सकते हैं। तो इसका उतना अमाउंट डालना है जितना आपके हेयर लेंथ है या फिर जितना आप यूज़ करते हैं एक टाइम की। तो आगे चलते हैं तो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ वो है कॉफ़ी। कॉफ़ी बहुत ही अच्छा वर्क करता है, अगर आप शैम्पू के साथ बिल्कुल इस तरह से यूज़ कीजिएगा तो बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं। हमारा तीसरा चीज़ जो हम इसमें डाल रहे हैं ये है जटामासी पाउडर। जटामासी भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है सफ़ेद बालों को काला करने में। प्रीमेच्योर जिनको हो गया है, ग्रेइंग की शिकायत हो गई है, उनके लिए बहुत अच्छा है। और जिन जो लोग कम उम्र में सफ़ेद बाल से परेशान हैं उनके लिए तो बेहतरीन उपाय है। लास्ट चीज़ हम यहाँ पे डाल रहे हैं वो है नींबू का रस। करीबन एक चम्मच हम नींबू का रस डाल रहे हैं और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। दोस्तों ये मैंने एक टाइम के लिए बताया है, आप इसी हिसाब से आ, कम अपनी जो चीज़ें हैं ऊपर नीचे कर सकते हैं। मतलब अगर आपका बाल बहुत लंबा है तो आप शैम्पू ज़्यादा डालिएगा और जिस तरह से मैंने चीज़ें बताई है बिल्कुल उसी तरह से आप अपने चीज़ों को शैम्पू में ऐड कीजिएगा। अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इसको इस तरह से छोड़ दीजिएगा दो से चार मिनट, उसके बाद अपने बालों पे अप्लाई कीजिएगा, बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। और आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा काला टेक्सचर आ गया है। इसको आपको बेसिकली जड़ों से लेके अपने रूट से लेके टिप तक अच्छे से पहले बालों में मसाज करना है, उसके बाद आप इसको बाल मतलब धो लीजिए, बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। और अगर आप केमिकल फ्री शैम्पू यूज़ करते हैं, हर्बल शैम्पू यूज़ करते हैं तो रिजल्ट्स मतलब बहुत बेहतरीन आते हैं। अगर आप केमिकल वाला यूज़ करते हैं तो मतलब थोड़ा रिज़ल्ट में ऊपर नीचे हो सकता है, क्योंकि मैं हमेशा हर्बल प्रोडक्ट यूज़ करती हूँ, इससे रिजल्ट्स बहुत अच्छे आते हैं। तो आप भी कोई हर्बल या पतंजलि की शैम्पू या फिर कोई भी हर्बल शैम्पू यूज़ कीजिए तो रिजल्ट्स अच्छे आएंगे। तो इस तरह से आपको लगाना, और जब भी आप शैम्पू करते हो इस पैक को अपने बालों में लगा लीजिए, शैम्पू को अपने बालों में लगा लीजिए। संजीवनी बूटी है, बिल्कुल मैं बता रही हूँ, बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। कम उम्र के बच्चे हैं, अगर आपकी उम्र चौदह साल है तो भी आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर पचास साल के आप हैं तो भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। मिलूंगी अनदर वीडियो में, तब तक के लिए सुरक्षित रहिएगा, घर में रहिएगा और मेरी वीडियो को ज़रूर देखिएगा। चलती हूँ।